हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। कल सात मई 2023 आ रही है, जिसका हमें इंतज़ार था। कहते हैं बच्चों, जीतेगा वही जो शेर की तरह शांत रहकर और शिकार करे तो निश्चित तौर पे बड़े से बड़ा शिकार भी वो अपने कब्जे में कर लेता है। और आपके लिए शिकार कल की एग्ज़ाम, नीट की एग्ज़ाम है और आप निश्चित तौर पे आने वाले पंद्रह घंटे है वो बड़े शांत रहेंगे, खूब नींद लेंगे और सुबह शांति से आप एग्ज़ाम देने जाएँगे। एग्ज़ाम में वो सब कुछ होगा जो पूरे साल आपने अध्ययन किया है, पूरे साल आपने पढ़ा है। बिल्कुल भी न घबराएँ, बिल्कुल भी आप इस प्रकार की टेंशन न लें। ऐसा कुछ नहीं होगा पेपर में जो आपको नहीं आता है। आपको सब कुछ आता है और आता रहेगा और उसके अनुसार आप पेपर सॉल्व करोगे। लेकिन फिर भी कुछ बातें हम ध्यान रखेंगे। एग्ज़ाम सेंटर से पहुँचने से पहले एग्ज़ाम हॉल में पेपर कैसे अटेम्प्ट करें, ये भी हम इस पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे। तो हम बात कर लेते हैं बच्चों, एग्ज़ाम सेंटर में हमें क्या क्या साथ में ले जाना है जिससे हमें किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं हो। तो सबसे पहली बात तो हम ध्यान रखें, जहाँ पर भी हमारा सेंटर है उस सेंटर से लगभग दो घंटे एग्ज़ाम से दो घंटे हम पहले पहुँचे। आप एनी हाउ बारह बजे तक आप पहुँचे और सुबह लाइट भोजन करके आप जाइए, किसी प्रकार का स्पाइसी भोजन है वो न करें और पानी की बोतल आप साथ ले जाएँ, पानी पीते रहें, जूस पीते रहें या कुछ ऐसी जो शुगर युक्त चीज़ है वो खाते रहे ताकि बॉडी के अंदर एनर्जी का लेवल बना रहे। आपको पता है बच्चों 1:30 पर आपका सेंटर क्लोज हो जाएगा, उसके बाद में कोई एंट्री नहीं है, तो ये रिस्क न लें। इसलिए आप 12 बजे के आसपास आप अपने सेंटर पहुँचें और बड़े कूल माइंड से रहें, क्योंकि हमने जो पूरे साल में पढ़ा है सब कुछ पेपर में वो होगा। केवल हमें उन चीज़ों को पहचान के और अपने आंसर की के अंदर बढ़ना है। बच्चों अपने साथ में क्या ले जाना है, तो आप एडमिट कार्ड है वो इसका दो प्रिंट ले लें और जिसके फर्स्ट प्रिंट पर आप एक छोटा फोटो है वो चिपका दें, बड़े एक बड़ा फोर बाई सिक्स का फोटो सेकंड प्रिंट पर चिपका दें। सेकंड थिंग बच्चों, एक पासपोर्ट साइज का फोटो आप साथ ले जाएँ और वो फोटो यूज करेंगे जहाँ अटेंडेंस शीट आपकी मिलेगी, जहाँ पर अटेंडेंस करवाया जाएगा एग्जामिनेशन हॉल में, वहाँ पर वो चिपकानी होगी। इसलिए एक फोटो, साफ फोटो, रंगीन फोटो है वो साथ में ले जाइए। इसके साथ में एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ बच्चों आपको साथ ले जानी होगी, क्योंकि बिना आईडी प्रूफ है आपको सेंटर में प्रवेश से वंचित कर दिया जाएगा। इसकी फोटोकॉपी नहीं चलेगी। ये ओरिजिनल फॉर्म में आईडी प्रूफ है, कोई आधार कार्ड हो सकता है, कोई भी आपका राशन कार्ड हो सकता है, कोई ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, जो भी आपके पास में अपनी ऑथेंटिक आईडी प्रूफ है वो आप ले जाइए। और आप एक ट्रांसपेरेंट पानी की बोतल ले जाइए। साथ में बच्चों ड्रेस की बात करें तो आप हाफ स्लीव आपको टी शर्ट पहन सकते हैं, आप कोई पायजामा पहन सकते हैं और किसी प्रकार का एक फुल या शर्ट न पहने और स्लीपर है वो पहन के जाए, शूज न पहने, ये ध्यान रखें। यदि कोई बच्चा पीडब्ल्यू का है तो उसका सर्टिफिकेट ज़रूर साथ में ले जाएँ, ओरिजिनल साथ में ले जाएँ। यहाँ पेन आपको बच्चों यहाँ सेंटर पर मिलेगा, इसलिए आप टेंशन न लें। और तो पेपर जब मिले तो रफ वर्क करने के लिए पेपर में स्पेस मिलता है, वहीं पर आप रफ वर्क करें। यहाँ आपको पेपर 145 पर मिल जाएगा। 150 के ऊपर आपको ओ एम आर की जो ऊपरी एंटरिंग है, जो सरफेस एंटरिंग है, वो आपको सब कुछ करनी होगी। रोल नंबर लिखना होगा, नेम लिखना होगा, तो वो आप 10 मिनट में अपना 2 बजे से पहले पहले ये कार्य कर लें। यहाँ फिर आपको 2 बजे पेपर खोलने के लिए कहा जाएगा, तो पेपर की सील आप खोल के और पेपर सोल्व करें। पहले 5 मिनट बच्चों आप पेपर को एक बार पूरे पेपर को गो थ्रू कर ले, देख ले पेपर को ये किस प्रकार के क्वेश्चंस क्या है, तो अपना माइंड सेट हो जाएगा। और पेपर उसी सीक्वेंस में करें जैसे आप अपने माइनर में अपने टेस्ट सीरीज में आप कर रहे हो। फिर भी मेरे ओपिनियन के अनुसार पहले बायो करें, केमिस्ट्री करें और फिजिक्स करें। फिर भी आप ये कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, आप जिस तरीके से आपकी स्पीड, आपका बायोलॉजिकल क्लॉक सेट है, उसके अनुसार पेपर है वो आप सोल्व करें। और पेपर को 2 से 3 राउंड में सोल्व करें। इजी क्वेश्चन जो होते हैं वो फर्स्ट राउंड में जो 120 से 150 क्वेश्चन होंगे, मॉडरेट क्वेश्चन है लगभग 20-25 क्वेश्चन होंगे तो सेकंड राउंड में करें। और हार्ड क्वेश्चन बच्चों मुश्किल से 5 से 7 क्वेश्चन होते हैं जो थर्ड राउंड में करें। और फर्स्ट राउंड के बाद में अपनी ओ एम आर शीट भी भर ले, क्योंकि आप सेकंड या थर्ड राउंड के लिए ओ एम आर शीट का वेट न करें। और उसके बाद में लास्ट में 5 से 7 मिनट होता है तो एक बार फिर आप पेपर चेक कर लें, या कोई बड़ा क्वेश्चन, कोई हार्ड क्वेश्चन है उसके ऊपर आप दिमाग लगाएं, क्योंकि अंत में बच्चों अपने ब्रेन की स्पीड, न्यूरोट्रांसमीटर की स्पीड, अपनी मेमोरी की स्पीड है वो इनिशिएटिंग से हज़ार गुना अधिक होती है। तो वो हार्ड से हार्ड क्वेश्चन भी है लास्ट में सोल्व हो जाता है। फर्स्ट राउंड में कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे लगेंगे जो हमें नहीं आ रहे हैं, लेकिन जब लास्ट राउंड में आप उन क्वेश्चन को पढ़ोगे तो आप बड़े स्पीड से उन क्वेश्चन के आंसर भी कर देंगे। फर्स्ट राउंड में जरूर ध्यान रखें, यदि कोई बड़ा लेंदी क्वेश्चन है तो उस पर टाइम वेस्ट न करें, उसको राउंड सर्किल लगा के छोड़ दें ताकि सेकंड राउंड में आप बहुत इजी तरीके से कर सकोगे, थर्ड राउंड में और इजी तरीके से आप कर दोगे, क्योंकि बच्चों पेपर में वो सब कुछ होगा जो आपको आ रहा है। और अब बच्चों रात को रात्रिकालीन पूरा 8 से 9 घंटे नींद लेके और उसके बाद मस्त होकर पेपर देना चाहिए। कल का दिन आपका होगा और आपका सर्वश्रेष्ठ दिन होगा। तो मैं सभी नीट एस्पायरेंट को, सभी सी एल सी एन को मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूं, best of luck देना चाहता हूं कि आप कल वो करोगे जो सी एल सी में आज तक नहीं हुआ है। कल का दिन हमारा होगा, best of luck.